तो आज रेशपी में हम बनाने वाले हैं बेर का सबजी तो आप लोग वीडियो पर बने रहेगा तो देखते हैं बेर का सब्सक्राइब बनता है तो दोस्तों देखिए हम बेर तोड़ करके ले आये हैं कि इतना अच्छा अच्छा भी रहा है यह दो खटा मिठा भी रहा है पहले इसको हम धोएंगे तो चलते हैं कीचन बनाने के लिए तो दोस्तों फी बेर जो है तो पहले इसको हम साफ कर लेते हैं तो साफ क्या करेंगे यह जो डंटी जो है पहले तोड़ेंगे तो अच्छी तरह से सब डंटी हम तोड़ेंगे उसके बाद हम धोएंगे तो देखिए इसे इसे तरह से हम सब डंटी तोड़ेंगे यह निकाल देंगे अच्छी तरह से चाकू नहीं लगाना है हाथे से तूड़ देंगे तो सारा डंटी हम तोड़ लिये हैं बेरवाला आप इसको हम पहले हम दोएंगे अच्छी तरह से धो लेते हैं तो दोस्तों हम देर को धो लिये हैं देखिए अच्छी तरह से धो लिये हैं अब चलते हैं सिलवाटा पर थोड़ा खुला खुला कूटेंगे तो दोस्तों हम सिल्पाटा बढ़ियां से धो लिये हैं अब देखिए यह जो है इसको हलका हलका हम कूटेंगे ताकि इसको इसका अंदर में जो गुठली है उसको हम निकालेंगे नहीं थोड़ा खुला खुला करेंगे ताकि इसमें मसाला तेल मसाला पीएगा तो देखिए इसको हम कूट रहे हैं अई देखिए इसका अंदर का गुठली जो है अंदरे में रहने देंगे नहीं निकालेंगे खाने मे अच्छा लगेगा तो थोड़ा खुला खुला कर देते हैं इसमें मसाला और तेल पीएगा अंदर जाएगा थोड़ा थोड़ा इसी इसी तरह हम सारा बेर को पूटेंगे देख रहे हैं इससे खाली खुला कर देते हैं तो बेर को हम अच्छी तरह से कुटली हैं इसका गुटली नहीं निकाले अंदर में तो एसे कुटे हैं दोस्तों जैकि इसका गुटली अंदरे में रखे हैं लिए तो खाने में मज़़ा लगेगा देम मुँ में जाए गान गुठली देखिये इसका बेर नहीं लिए हैं कंचा-कंचा वेर तो अभी हम्生fa बना रहे हैं और पीछले रेसेपी में हम इसका अचार बना करके डाले हैं वह टेश्टदार अचार बनाए थे वह भी मेला चैनल करके देख सकते हैं तो चलिए अब ये तो खुई इसका क्या क्या डालेंगे अब इसके लिए मसाला निकालते हैं तो दोस्तों देखिए इसका मसाला क्या क्या डालेंगे देखिए लाल मिर्चे है तीन पीस हरी मिर्चे है तीन पीस एक पीस है प्याज और तीन चार कली है रस मतलब छिरा फै प्यास को पीषेंगे तब मिलेंगे तो दोस्तों देखिए मसाला पिसकर के हम ले आये हैं और प्याज भी काट लिए हैं और आगी धर जल गया है अब कड़ाई चड़ा देते हैं तो कड़ाई भी चड़ा दियें दोस्तों जब तक ले कड़ाई गरम होगा तब जाते हम ठमाटर तुड़ने तो देखिए दोस्तों यहां पर तमाटर मेरा फ़ला हुआ है घरे पर कीचन के बगल में है मेरा गाड़न तो यहीं पर हम तोड़ लेते हैं यह देखिए पकापका तमाटर है पुरा बगान में था तो बंदर सारब खा गया उदर बेगन था टमाटर था तो unmदर नहीं बंडर सब लटान एक देहां अब नज자 ऑटा मेरम ग्रम हो गया दोस्तों अब तेल ड़ालते हैं तो तेल मेरा गरम हो गया है, अब इसमें हम कड़का लगाते हैं, हरी मिर्ची डाल देते हैं, प्याज भी डाल देते हैं, खोड़ा सा हिंग भी डाल देते हैं, पहले हिंग नहीं डाले के पुजल जाता है, अब बेर को भी डाल देते हैं, अब भूनें गेस को, बस्की तरह से, पुआ कोज़गा से भी क अब भी बीजर ही पुआ गये हैं, अब भी कोज़गा है हम आपका वह पोझका पता है, कि यहीं पर हम हल्दी पोड़र डाल देते हैं नमक डाल रहे हैं स्वाद अनुसार आता है थोड़ा सा नमक ज्यादा लगेगा और तमाटर भी डाल देते हैं तमाटर भी भुनाएगा और किसी भी मसाला भी डाल देते हैं इस लेर का सबीर दम चकपटा बनने वाला है हुँ, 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 हुँ कि देखिए दोफ्तों बेर का सब्जी कितना लाजवाब दिख रहा है देख रहे हैं जिस तरह देखने में लगे लग रहा है उसी तरह खाने में भी लग रहा है कजन गहां बुञा गया है अचीपर से हब थोड़ा सा पानी डालेंगे हैं कि एक में पानी डाले जोसट्यों बेद ही बनाना है थाका पानी डालेंगे ताकि मेरे सब्जी लटब सब्धकर रहे इदर की सब यह पर मिला देते हैं पानी थोड़ा एक मिनट में सुख जाएगा तब सब्जी हो जाएगा त्यार पक गया है इसको ढखेंगे नहीं भूंते भूंते पक गया है थोड़ा सा लगाएंगे पानी खाली सुखेगा सब्जी मेरा रेडी हो गया है दोस्तों इसको उतार देते हैं देखिए कितना एकदम टेस्ट बना है लाजवाब बना है एकदम देखने में लग रहा है उसने खुब्सूरत तो चलिए उतारते हैं इसको हां दे रहे हैं बेबी अभी गरम है गरम है बेबी जा उदर उदर जा बेबी अभी इसमें हम धनिया पता डाल रहे हैं हां धनिया पता काईगी मेरी बेबी मांग रही है खाने चलिए तो दोस्तों सब्जी हम बना लिये हैं आप देखिए आप सभी के लिए सर्व कर रहे हैं बेर का सब्जी थोड़ा टेस्ट कर लिजिए दोस्तों देखिए इतना ला जबाब दिख रहा है सब्जी आईए दोस्तों बेर का सब्जी खाने के लिए थड़ा आ जाईए और चिखिए तो बेरा बेर का सब्जी क्या टेस्ट है थड़ा कॉमेंट में लिखिएगा और मेरा रेसिपी अगर अच्छा लगा तो कॉमेंट कीजिएगा और लाइक शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों आप मिलेंगे एक नए रिसिपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई